Hey guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। गुड इवनिंग। अभी शाम का टाइम है और मैं अभी आप लोग से मिल रही हूँ। तो मैं आज कोई ब्लॉग लेके नहीं आई हूँ और मैं छठ का ब्लॉग डाली थी, उसके बाद मैंने कोई ब्लॉग नहीं डाला क्योंकि मैं यहाँ पे आ गई, उसके बाद सभी का हो गया तबीयत ख़राब। तो इस वजह से मैं कोई ब्लॉग नहीं बना रही हूँ और मेरा चेहरा देख के आप लोग को शायद लग ही रहा होगा कि मेरा भी तबीयत अभी ख़राब चल रहा है, मैं ठीक नहीं हूँ। इस वजह से मैं ब्लॉग नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरी तबीयत अस्वस्थ रहती है और मुझे कुछ ऐसा करने का मन नहीं करता है, तो इस वजह से मैं ब्लॉगिंग अभी फ़िलहाल मैं नहीं कर रही हूँ। तो चलिए, मैं आज एक छोटी सी recipe लेके आई हूँ आप लोग के साथ शेयर करने के लिए और वो जो recipe है वो बहुत ही ख़ास है, बहुत ही special है। तो अभी मैं हम बनाएँगे स्पंज, जो कि स्पंज रसगुल्ला होता है, हम लोग के Bihar में बरातियों में खाने वाला जो रसगुल्ला होता है वो हम बनाएँगे। और वो हम घर पे कैसे बनाएँगे, वैसे तो बाराती में जैसे शादी शादी विवाह में बनता है तो उसमें तो हलवाई जो होते हैं वो बनाते हैं, बट मैं घर पे ट्राई करूँगी। और मैं पहले भी बना चुकी हूँ बट आप लोग के साथ recipe शेयर नहीं की हूँ, तो सोची मैं आज recipe आप लोग के साथ शेयर करती हूँ और उसे मैं घर पे बनाऊँगी। और बिल्कुल भी आसान तरीके से बनाएँगे उसे, उसमें कुछ भी मतलब मेहनत नहीं है बनाने का, थोड़ा सा ट्रिक है जो कि आप लोग को अपनाना पड़ेगा और एक नंबर रसगुल्ला बन के तैयार होगा जैसे शादी विवाह में बनता है उस तरह से। तो चलिए और मैं recipe शेयर करती हूँ आप लोग के साथ और आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। अगर आप लोग को recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करिएगा और चैनल पे नए हुए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम दूध लिए हैं और ये जो दूध है ये अमूल का है, पैकेट का दूध, हाफ क्रीम दूध है और इसी से हम आज मिठाई बनाएंगे। तो ये आधा किलो का पैकेट है अमूल का और इसे हम फाड़ के इसमें मतलब निकाल देंगे और इसको हम गैस पे रख देंगे उबलने के लिए। तो फ़िलहाल तो मैं दो ही लीटर दूध का बना रही हूँ। आप चाहे तो आप पहली बार एक ही लीटर का ट्राई करें, क्योंकि हो सकता है कि कुछ ऐसा होता है जिस वजह से आप डर रहे हो कि ना बने हमसे, लेकिन ऐसा नहीं है, आप लोग बनाएंगे तो बन ही जाएगा। तो दूध मेरा उबल चुका है और मैं इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दी थी और ठंडा हो चुका है। तो ऊपर से थोड़ा सा मला-, मलाई है जिसे हम हटा देंगे। उसके बाद इसमें हम छेना का जो पानी होता है उसे हम ऐड करेंगे, छेना का पानी। और जो दूध है वो बिल्कुल भी ठंडा ना होना चाहिए और गर्म भी काफ़ी नहीं होना चाहिए। और आप उसको धीरे-धीरे छेना का पानी डाल के उसे चलाते रहें और उस वो दूध अपने आप फट जाएगा। तो ये देखिए मेरा दूध फट चुका है और छेना अलग हो चुका है। तो इसे अब हम छान लेंगे। किसी सूती कपड़े पे आप दे करके, कॉटन कपड़ा जो होता है उस पे दे करके आप छान सकते हैं। तो यहाँ पे मैं छन्ना पे डाल के और उसके बाद ये कॉटन मेरे पास रुमाल था तो इसी में मैं निकालूँगी और इसे अच्छे से निचोड़ लूँगी। निचोड़ के इसे हम साफ़ कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, पानी हम बिल्कुल निकाल देंगे एकदम से इसको निचोड़ करके। जितना आपके पास ताकत है आप पूरा ही लगा दीजिए इस पर और इसे निचोड़ लीजिए पूरा अच्छे से। तो ये देखिए हम निचोड़ लिए हैं और छेना बिल्कुल अलग हो चुका है और पानी हम हटा दिए। उसके बाद आप वो पानी रख सकते हैं स्टोर करके, बाद में कभी भी आपको पानी जब छेना फिर से रसगुल्ला बनाना हो या पनीर बनाना हो तो आप उसे यूज कर सकते हैं। तब तक यहाँ पे हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई में हम यहाँ पे दो गिलास चीनी डाले हैं। साथ में उसी उसमें हम पानी भी उसी के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे नाप से। तो जैसे एक गिलास चीनी में हम डेढ़ गिलास पानी ऐड करेंगे तो हम तीन गिलास पानी वहाँ पे ऐड कर दिए। यहाँ पे हम आधा चम्मच इलायची पाउडर और आधा चम्मच मैदा यहाँ पे हम ऐड कर दिए हैं और छेना को हम अच्छे से मसल लेंगे, बिल्कुल एकदम बारीक जो होता है अच्छे से मस लेंगे। और ये मेरा बर्तन थोड़ा सा छोटा हो गया तो मैं इसे बड़ा बर्तन में रख लेती हूँ और इसे हम अच्छे से निचोड़ेंगे। जितना भी ताकत है आपके पास आप पूरा ही लगा दीजिए इस पर और अच्छे से इसे अच्छे से मसल मसल के एकदम बिल्कुल इसे एक डो, सॉफ्ट डो तैयार कर लीजिए, जैसे मैदा का डो होता है उस तरह से, और इसे अच्छे से निचोड़ करके हम तैयार करेंगे। तो ये देखिए हो गया। तो इसे हम एक बार बना के देख लेते हैं जी ये बनता है कि नहीं। तो ये गोल हो रहा है, इसका मतलब ये हो चुका है। तो इसे अब हम छोटी छोटी सी गोल सी बनाएंगे, मिठाई का शेप देंगे, जैसे मिठाई होता है रसगुल्ला उस शेप का आप जो भी शेप देना चाहते हैं वो दे सकते हैं, छोटा बड़ा। तो यहाँ पे इसी तरह से हम सारे रसगुल्ले को जित-, जितना भी यहाँ पे मेरा डो है इसको हम रसगुल्ले का शेप में ले आएंगे। उसके बाद यहाँ पे चाशनी मेरा हो गया है गरम, खौल रहा है, तो उसमें हम यहाँ पे रसगुल्ला ऐड करेंगे। सॉरी, रसगुल्ला का जो शेप मैंने दिया है डो को वो हम ऐड करेंगे छेना। अभी तो फ़िलहाल रसगुल्ला बना नहीं है तो इसको हम दे देंगे। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, आप चाहे तो इसे ढक भी सकते हैं वरना ऐसे भी खुला भी छोड़ सकते हैं, बट मेरा गैस का फ्लेम थोड़ा सा कम है, ए, इस वजह से मैं क्या करूँगी, इसको मैं ढक दूँगी। ढकने से क्या होता है कि जो भाप बाहर नहीं निकलने से रसगुल्ला जो होता है वो अच्छे से फूल के आपका ऊपर आएगा। तो चलिए देखते हैं, इस पहले से हम ढक देते हैं तीन चार मिनट के लिए और तीन चार मिनट बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे। तो ये तीन चार मिनट हो गया है। तो ये देखिए मेरा रसगुल्ला आप लोग को दिख रहा होगा और ये अच्छे से फूल चुका है, कितना अच्छा फूला है आप देख सकते हैं। तो ये देखिए रसगुल्ला बन के हो गया है तैयार। इसे हम और थोड़ा देर पकने देंगे, इसके बाद इसे हम निकालेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम निकाल लेंगे। तो इसे हम किसी अलग बर्तन में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसमें हम चाशनी मिला के हम निकाल लेंगे। अभी तो मेरा रसगुल्ला नीचे है, अभी ऊपर आ जाएगा थोड़ा देर में ठंड।
तो ये देख लीजिए आप लोग धीरे धीरे ये ठंडा हो रहा है और ये ऊपर भी आ रहा है। तो चलिए आप लोग को हम चेक करके एक ठो दिखा देते हैं कि मेरा रसगुल्ला कैसा बन के तैयार हुआ है। तो इसे हम क्या करेंगे, अच्छे से इसे हम पहले देख लेंगे निचोड़ करके और आप लोग को दिखाएँगे कि ये स्पंजी हुआ कि नहीं। स्पंज का मतलब स्पंजी होना चाहिए, जो रसगुल्ला बरातियों में होता है वो बहुत ही ज़्यादा स्पंजी होता है। तो चलिए इसको हम दबा के आप लोग को निचोड़ के दिखाते हैं कि ये स्पंजी है या नहीं है। तो ये देख लीजिए आप लोग, ये अच्छे से बिल्कुल निचोड़ देंगे हम इसे, बिल्कुल इसका रस निकल गया और ये देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटा। और इसको हम फिर दोबारा से अगर हम रस में डालेंगे तो फिर ये फूल जाएगा। तो स्पंज का मतलब होता है कि यही इस तरह का स्पंज होना चाहिए। एक बार फिर हम आप लोग को दिखाएँगे निचोड़ करके अच्छे से। ये देख लीजिए आप लोग, देखिए इसको हम अच्छे से दबाएँगे, ये बिल्कुल हम अपना पूरा ताकत लगा देंगे, ये बिल्कुल भी नहीं टूटा। इसका मतलब मेरा रसगुल्ला जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो यही है recipe. अगर आप लोग भी चाहते हैं बनाना तो थोड़ा सा ट्रिक रखिए और आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए और बताइएगा कमेंट में कि मेरी जो ये recipe है आप लोग को कैसी लगी, रसगुल्ला आप लोग को परफेक्ट लग रहा है या नहीं। जो Bihar के हैं वो ज़रूर समझ रहे होंगे। तो चलिए recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर।